हेलो बच्चों, आज की कक्षा में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग संचयन भाग एक का पाठ तीन, हामिद खां की पुनरावृत्ति करेंगे। हामिद खां कहानी जो है वह तीन तीन पात्रों पर आधारित है। मुख्य पात्र है हामिद खां, जो कि पाकिस्तान तक्षशिला पाकिस्तान के एक छोटे से गांव का निवासी है। अपनी छोटी सी दुकान में चपातियाँ सेकता हुआ एक पठान के रूप में दिखाया गया है। और हिंदुस्तान में हिंदू और मुस्लिम सौहार्द की बातें सुनकर वह आश्चर्यचकित हो जाता है। मेहमान नवाजी में वह निपुण है। लेखक से खाने के पैसे नहीं लेता है और मोहब्बत के जज्बों से परिपूर्ण है। मालवीय, मानवीय मूल्यों से ओतप्रोत है। कहानी का मुख्य पात्र है हामिद खां और दूसरा जो पात्र है वह लेखक है। लेखक जो है तक्षशिला के पौराणिक खंडहर देखने जाते हैं। कड़कड़ाती धूप और भूख प्यास से उनका बुरा हाल है। रेलवे स्टेशन के करीब पौने तीन मील दूर एक पौन मील पौन मील दूर एक गांव में हामिद खां के होटल में पहुंचते हैं और हिंदुस्तान के, हिंदुस्तान में हिंदू मुस्लिम एकता और सौहार्द के बारे में हामिद खां को बताते हैं। हामिद खां की दुकान पर बड़े चाव से भरपेट खाना खाते हैं। तक्षशिला में आगजनी की खबर पढ़कर हामिद खां और उसके होटल की सुरक्षा के लिए भगवान से प्रार्थना करते हैं। ये दो पात्र हैं और एक पात्र है गौण पात्र अब्दुल, जो कि बहुत थोड़े देर के लिए आता है, हामिद खां का सहायक है और लेखक के लिए चावल की थाली और पानी भरा कटोरा लेकर आता है। सीधा साधा और कर्तव्यनिष्ठ है, जो आंगन में मिर्चियाँ सुखाता रहता है। और चौथा पात्र है हामिद खां का पिता। हामिद खां के संरक्षक और बुज़ुर्ग दुकान के एक कोने में एक बिछी चा, एक चारपाई पर वो लेटे हुए हैं, हुक्का पीते हुए और दुनिया से बेखबर, अपनी ही धुन में मगन। तो इस तरह से कहानी में मुख्य रूप से चार पात्र दर्शाए गए हैं। सबसे मुख्य पात्र है कहानी का हामिद खां, जो जिस पर पूरी कहानी आधारित है।
अब हम इस पाठ का परिचय, थोड़ा पाठ परिचय आपको देते हैं। पाठ का, पाठ के लेखक जो हैं वे शंकरन कुट्टी पोट्टेकाट ने अपनी तक्षशिला यात्रा के दौरान हामिद खां से हुई मुलाकात का बड़ा ही सुंदर और सजीव चित्रण किया है। ए, इस रचना में यह स्पष्ट हो जाता, इस रचना से यह स्पष्ट हो जाता है कि प्रेम और सद्भाव के सामने धार्मिक विभिन्नता का कोई औचित्य नहीं है। इसके माध्यम से लेखक ने अपनी जो आपसी सौहार्द और प्रेम भाईचारे की जैसे मानव, मानवीय मूल्य की भावनाएँ हैं, उनको उभारा है। उन्होंने धार्मिक भेदभाव को भूलकर मानव मात्र के प्रति प्रेम भावना की शिक्षा दी है, जो वर्तमान समय में अत्यधिक प्रासंगिक है। अब हम कहानी का सारांश आपको बताते हैं कि यह यह इस पाठ में लेखक ने धार्मिक सद्भाव को हामिद खां और स्वयं के वार्तालाप के द्वारा बड़े ही स्वाभाविक ढंग से प्रस्तुत किया है। लेखक एस एस के पोट्टेकाट ने दो साल पहले तक्षशिला के खंडहर की यात्रा की। वे तक्षशिला के खंडहर को देखने गए थे। वहाँ की कड़कड़ाती धूप में भूख प्यास से व्याकुल होकर वे एक गांव में पहुँचे। अचानक एक दुकान में से आती जो चपातियों की खुशबू है, उस खुशबू से उनके पाँव उसी दिशा की ओर मुड़ जाते हैं और दुकान में घुसते ही अंगीठी पर, अंगीठी के पास बैठा हुआ उन्हें एक अधेड़ उम्र का पठान घूर घूर कर देखने लगता है। लेखक द्वारा यह बताने पर कि वे मालाबार हिंदुस्तान के रहने वाले हैं, पठान ने जानना चाहा कि क्या वे हिंदू होकर मुसलमान होटल में खाना खाएंगे। लेखक ने हामी भरते हुए कहा कि भारत में बढ़िया चाय पीने के लिए और बढ़िया पुलाव खाने के लिए आ, हम लोग जो है मुसलमानी होटल में जाते हैं। हमारे और साथ ही ये भी बताया कि हमारे भारत में हिंदू मुसलमानों में कोई फ़र्क नहीं होता है, सब मिलजुल कर रहते हैं और सब हिंदू मुसलमान एक साथ मिलजुल कर रहते हैं, जिससे कि कोई दंगे फसाद की भावना नहीं रहती है। यह सुनकर दोनों दोनों जो है वह चले जाते हैं, बड़े प्रभाव एक दूसरे से बहुत प्रभावित होते हैं और उनकी आँखों से, आँखों पे जो हिंदू मुसलमान की एकता की जो एकता और भाईचारे की का भाव झलकता है, उसको देखकर हामिद खां बहुत ही प्रभावित होता है। होटल वाले ने दुकान को, दुकान होटल वाले ने अब्दुल को बुलाकर हामिद खां जो होटल वाला है, ढाबे वाला है, वह अब्दुल नाम के एक बालक को, एक बच्चे को बुलाता है और लेखक को के लिए चावल लाने के लिए और पानी लाने के लिए कहता है। और इस प्रकार मुस्कुराते हुए इस प्रकार हामिद खां के होटल में लेखक जो है भरपेट भोजन करते हैं। मुस्कुराते हुए हामिद खां को कुछ पैसे देने जाते हैं, परंतु मित्रता की दुहाई दे करके, मित्रता की कसम खा करके वे जो है पैसे लेने से इनकार कर देते हैं। हामिद खां पैसा नहीं लेता है। आज सुबह जो है तक्षशिला की आगजनी की खबर समाचार पत्र में पढ़कर उनके मन में अचानक एक बिजली सी कौंधी और उनकी पुरानी याद जो है ताज़ा हो जाती है। उन्हें हामिद खां याद आ जाता है और वे ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि हे ईश्वर, हमारे हामिद खां की दुकान को आगजनी से बचा लेना। तो ये रही आपके पाठ की पाठ का सारांश। अब हम लोग पाठ पढ़ेंगे और उसके बारे में जानेंगे, आशय, उसमें का भाव, आशय आदि स्पष्ट करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि सब, सबसे पहले हम लोग पठन पाठन शुरू करते हैं और पठन पाठन के पश्चात जो है हम आशय आपको समझाएंगे। तक्षशिला पाकिस्तान में आगजनी, समाचार पत्र में की यह खबर पढ़ते ही मुझे हामिद खां याद आया। मैंने भगवान से विनती की, हे भगवान, मेरे हामिद खां को, हामिद खां की दुकान को इस आगजनी से बचा लेना। अभी दो साल ही तो बीते हैं, मैं जब मैं तक्षशिला के पौराणिक खंडहर देखने गया था। एक ओर कड़कड़ाती धूप, दूसरी ओर भूख और प्यास के मारे बुरा हाल हो रहा था। रेलवे स्टेशन से करीब पौन मील की दूरी पर बसे इस एक गांव की ओर निकल पड़ा। हस्तरेखाओं के समान फैली गलियों से भरा तंग बाजार, जहाँ कहीं नज़र पड़ती पड़ी धुआं, मच्छर और गंदगी से भरी जगहें भी थी। कहीं कहीं तो सड़े हुए चमड़े की बदबू ने स्वागत किया। लंबे कद के पठान अपनी सहज अलमस्त चाल से चलते नज़र आ रहे थे।
इस पाठ में तक्षशिला का वर्णन, तक्षशिला जाता है लेखक, वहाँ का वहाँ का वर्णन किया गया। तक्षशिला जो कि पाकिस्तान में है अब, और वहाँ की आगजनी की आगजनी की खबर लेखक जो है समाचार पत्र में पढ़ते हैं। और समाचार पत्र में ये खबर पढ़ते ही लेखक को अचानक हामिद खां की याद आ जाती है। वे जो है भगवान से विनती करते हैं, कहते हैं कि हे भगवान, मेरे हामिद खां की दुकान को इस आगजनी से बचा लेना। आगजनी का अर्थ होता है उपद्रवियों द्वारा आग जलाना। उपद्रवी जो होते हैं, दंगाई होते हैं, उनके द्वारा आग जलाने की घटना को आगजनी कहते हैं। तो लेखक मनाते हैं कि हे भगवान, हमारे हामिद खां की दुकान को आगजनी से बचा लेना। जिस दुकान ने उनकी उस कड़कड़ाती धूप में इनको आश्रय दिया और इनके भूख को मिटाया, उसके लिए ये प्रार्थना करते हैं। अभी दो साल ही की हो ही तो बीते हैं जब मैं तक्षशिला के पौराणिक खंडहर देखने गया था। लेखक कहते हैं कि अभी दो साल की पहले की बात है जबकि मैं तक्षशिला का खंडहर देखने गया था। एक ओर कड़कड़ाती धूप, दूसरी ओर भूख और प्यास के मारे बुरा हाल हो रहा था। कह रहे हैं कि एक ओर जो है वहाँ बड़ी तेज़ धूप थी, कड़कड़ाती धूप थी, और दूसरी ओर भूख प्यास से हाल बेहाल हो रहा था, बुरा हाल हो रहा था। रेलवे स्टेशन से करीब पौन मील की दूरी पर बसे एक गांव की ओर निकल पड़ा। और लेखक जो है रेलवे स्टेशन पे बसे हुए रेलवे रेलवे स्टेशन के पास करीब पौन मील की दूरी पर बसा हुआ एक गांव था, उधर वे चले जाते हैं खाने की खोज में, ढाबे की खोज में। और वहाँ जाके देखते हैं कि हस्त रेखाओं के समान फैली गलियों से तंग बाज़ार। कह रहे हैं कि वहाँ का जो बाज़ार था वह इतना इतना वो था, इतनी घनी बस्ती थी वहाँ पे कि जैसे लग रहा था कि हस्त रेखाओं जैसी, जैसे हाथ की रेखाएं होती हैं, हस्तरेखा यानी हाथ की रेखा, तो हाथ की रेखा जिस तरह से एकदम से बहुत घनी होती है और कटी पिटी होती है, ठीक उसी तरह से पतली पतली रेखाओं जैसी पतली पतली गलियां थी और उन गलियों से भरा वो बाज़ार था। जहाँ कहीं नज़र पड़ी धुआं, मच्छर और गंदगी से भरी जगहें दिखाई दी। लेखक कहते हैं कि जिधर भी उनकी निगाह पड़ती है वहाँ धुआं, मच्छर और गंदगी ही की भरमार थी। सभी जगह धुआं, मच्छर और गंदगी ही गंदगी दिखाई दे रही थी। कहीं कहीं तो सड़े हुए चमड़े की बदबू ने स्वागत किया। लेखक कह रहे हैं कि कहीं कहीं इतनी बुरी बदबू आ रही थी वो भी चमड़े की, सड़े हुए चमड़े की बदबू आ रही थी। तो ऐसा लग रहा है कि उन्होंने इसका मानवीकरण कर दिया है और कहा कि कहीं कहीं बदबू, सड़े चमड़े की बदबू ने स्वागत किया। लंबे कद के पठान अपनी अलमस्त चाल में चलते नज़र आ रहे थे। अलमस्त, अलमस्त माने पूरी तरह से मस्त। कह रहे हैं कि जो वहाँ के लोग थे उसमें लंबे कद के पठान, यानी जिनकी लंबाई बहुत अच्छी थी, लंबाई थी, बहुत लंबे लंबे कद के थे और जात के पठ पठान थे। अलमस्त चाल में मतलब पूरी तरह मस्त होकर के चलते हुए दिखाई दे रहे थे, नज़र आ रहे थे। चारों तरफ चक्कर लगा दिया, चारों तरफ चक्कर लगा लिया, पर अभी तक कोई होटल नज़र नहीं आया। मन में विचार आया, इस गांव में होटल की ज़रूरत ही क्या। लेखक भूख के मारे परेशान थे और भूख के कारण वे चारों ओर अपनी निगाह दौड़ाते हैं, चारों ओर वो चक्कर लगाते हैं गांव के, लेकिन उनको कहीं भी कोई दुकान ऐसी नज़र नहीं आई जहाँ पे वे अपनी तृष्णा, अपनी भूख को मिटा सके, मतलब अपने भोजन जहाँ उन्हें कर मतलब भोजन करने की, भोजन की दुकान कोई भी, खाना खाने की ढाबे की जैसी या होटल कोई उनको दिखाई नहीं दी। चारों अचानक एक दुकान अचानक एक दुकान नज़र आई जहाँ चपातियाँ सेकी जा रही थी। चपातियों की सोधी खुशबू ने सोधी महक से मेरे पाँव अपने आप उस दुकान की ओर मुड़ गए। लेखक ये बताते हैं कि वे खाने की जुगाड़ में इधर उधर घूम ही रहे थे कि कहीं खाने कोई होटल या ढाबा उन्हें दिखाई दे जहाँ वे भोजन करें जा कर के। और इसी समय उनके नाक में चपातियों की सोंधी खुशबू, सोंधी सोंधी यानी मीठी, तो चपातियों की मीठी मीठी खुशबू उनके नाक में गई और जैसे ही उनके नाक में वो मीठी खुशबू गई, उनके पैर उसी ओर बढ़ गए। मेरे पाँव अपने आप उस दुकान की ओर मुड़ गए। लेखक के पाँव जो है अपने आप स्वतः ही उस दुकान की ओर मुड़ जाते हैं, क्योंकि लेखक भूखे हैं और भोजन की तलाश में इधर उधर घूम रहे थे। अपने अनुभवों से मैंने जान पा जान लिया था कि परदेश में मुस्कुराहट ही रक्षक और सहायक होती है। रक्षक यानी कि रक्षा करने वाला। तो उन्होंने उनके पास उन उनको जो अनुभव था उस अनुभव के आधार पर उन्होंने जान लिया था कि परदेश में यानी कि जो अपना अपनी पहचान जान पहचान की जगह ना हो, विदेश परदेश हो, दूसरे दूसरे देश में अगर हम जाएं और अपनी मुस्कुराहट को हम कायम रखें तो उसी से हमारी रक्षा हो सकती है और उसी से हमारी सहायता हो सकती है। यानी कि मुस्कुराहट में वह शक्ति है जो हमारी रक्षा भी कर सकता है और जो हमारी सहायता भी कर सकता है। इसीलिए उन्होंने मुस्कुराते हुए उन्होंने निश्चय किया और उन्होंने ये सोचा कि मुस्कुराना ही हमारे लिए लाभदायक होगा और वे मुस्कुराते हुए दुकान के अंदर प्रवेश कर जाते हैं, दुकान के अंदर घुस जाते हैं। क्योंकि उनको पता था कि जब यदि वो मुस्कुराते हुए पेश आएंगे तो अगला जो है अनजान आदमी भी उनसे प्रभावित होगा। एक अधेड़ उम्र का पठान अंगीठी के पास सिर झुकाए चपातियाँ बना रहा था। अधेड़, ये पचास पचपन की उम्र वालों को अधेड़ कहा जाता है। तो कह रहे हैं कि एक अधेड़ उम्र का पठान, पठान यानी पट, जाति उनकी पठान होती है। तो अधेड़ उम्र की जो का जो पठान था वो अंगीठियों के पास सिर झुकाए चपातियाँ बना रहा था। अंगीठी के पास बैठा था और सिर झुका करके वो चपातियाँ सेक रहा था। मैंने ज्यों ही दुकान में प्रवेश किया, यह अब वह अपनी हथेली पर रखे आटे को बेलना छोड़कर मेरी ओर घूर घूर कर देखने लगा। मैं उसकी तरफ देखकर मुस्कुरा दिया। लेखक बताते हैं कि जब वे दुकान के अंदर गए, उन्होंने प्रवेश किया दुकान में, तो उन्होंने देखा कि एक पचास पचपन की उम्र वाला अधेड़ उम्र वाला यानी पचास पचपन की उम्र वाला पठान जाति का व्यक्ति अंगीठी के पास बैठे हुए रोटियां सेक रहा है, चपातियां सेक रहा है। और जैसे ही उसने दुकान में प्रवेश किया, उसने हाथ की जो रोटी के लिए जो उसने आट, हाथ में आटा रखा हुआ था, आटे को बेलना छोड़ करके वह जो है घूर कर उनकी ओर घूर घूर कर देखने लगा। घूर घूर कर माने जैसे क्रोध में देखने को घूर घूर कर देखना कहते हैं, तो घूर घूर कर देखने लगा। मैं उसकी तरफ देखकर मुस्कुरा दिया। और लेखक ने चूँकि जान लिया था कि मुस्कुराने से ही रक्षा और सहायता दोनों होती है, इसीलिए इसमें लेखक ने बिना सोचे समझे ही मुस्कुरा दिया। फिर भी उसके चेहरे के हाव भाव में कोई परिवर्तन नहीं आया। वो जो घूर के देख रहा था, घूर घूर के देखना यानी क्रोध में देखना, घूर घूर के देखना, घूर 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 के देखना यानी क्रोध में देखना।
क्रोध में देखने को घूरना कहते हैं, ठीक है, क्रोध में देखना। तो लेखक कहते हैं कि मैं मुस्कुराते हुए उसके दुकान में मैंने प्रवेश किया, लेकिन उसके हाव भाव में कोई परिवर्तन नहीं आया। मतलब उसका जो, उसके चेहरे पे जो उस, उनके मुस्कुराने के के बाद कोई प्रतिक्रिया नहीं हुई। माने उसके चेहरे का जो रूप था, उस, वह जो भाव था, घूर के यानी क्रोध में देखने का जो भाव था, अनजानेपन का जो भाव था, उसमें कोई परिवर्तन नहीं आया। खाने को कुछ मिलेगा? <clears throat> मैंने धीमी आवाज़ में पूछा। लेखक ने पूछा, खाने को कुछ मिल सकता है? उन्होंने धीमी आवाज़ में पूछा क्योंकि वे उसके अपरिवर्तित चेहरे से, चेहरे का जो भाव नहीं परिवर्तित हुआ था, तो इन्हें लगा कि वो बहुत खुश नहीं है उनके आने से। इसी कारण उन्होंने धीमे से उससे पूछा कि खाने को कुछ मिलेगा? चपाती और सालन, वहाँ बैठ जाइए, उसने एक बेंच की तरफ इशारा करते हुए कहा। लेखक के पूछने पर वो जो अधेड़ उम्र का पठान था जो दुकान में बैठे चपातियाँ सेक रहा था, वह जवाब देता है रोटी और सालन, और कह करके उनको इशारा करता है कि अपनी उधर एक बेंच बिछी हुई थी, उस बेंच की ओर इशारा करके कहता है कि उधर बैठ जाइए। अब सालन किसे कहते हैं? सालन जो है एक तरह की सब्जी होती है जो गोश्त की मसालेदार जो गोश्त और सब सब्जी से जो मसालेदार शोरबा बनता है, रसेदार सब्जी बनती है, उसी को बोलते हैं सालन। तो लेखक से वो बोलता है कि चपाती और सालन मिलेगा, और कहकर एक बेंच की ओर इशारा करता है और कहता है वहीं बैठ जाइए। उसने एक बेंच की तरफ इशारा करते हुए कहा। मैंने बेंच पर बैठकर रुमाल से हवा कर मैं बेंच पर बैठकर रुमाल से हवा करने लगा। मैंने दुकान के भीतर झांक कर देखा, बेतरतीबी से लिपा हुआ आंगन, धूल से सनी दीवारें, एक कोट एक कोने में खाट पड़ी हुई थी जिस पर एक दढ़ियल बुढ़ा गंदे तकिए पर कोहनी टेके हुए हुक्का पी रहा था। हुक्के की गुड़गुड़ाहट में उसने अपने आप को ही नहीं बल्कि सारे जहान को भुला रखा था। लेखक यहाँ बता रहे हैं कि आ, उन्होंने वो वे जाकर उस बेंच पर बैठ गए जहाँ पे उस दुकान वाले ने कहा था, और बैठ कर के रुमाल से हवा करने लगते हैं क्योंकि गर्मी बहुत तेज़ थी, और वे रुमाल से हवा करके हवा अपने आराम के लिए रुमाल से ही वह हवा करते हैं स्वयं को। और मैंने दुकान के भीतर झाँक कर देखा, उन्होंने फिर दुकान के भीतर झाँका और देखा कि बेतरतीबी से लिपा हुआ आंगन, बेतरतीबी से माने बेढंगे रूप से, बेढंगे रूप से माने बहुत अच्छे से नहीं, लीपना किसे बोलते हैं, पानी से ज़मीन को, पानी मिट्टी की जो ज़मीन होती है उसको पानी से जो लिपाई करते हैं उसी को बोलते हैं। बेतरतीबी से लीपा हुआ जो ये ज़मीन था, बेतरतीबी माने बिना सलीके से, बिना तरीके से जो लीपा हुआ जो जो भी मिट्टी की ज़मीन थी उसको उन्होंने देखा और देखा कि धूल से सनी दीवारें, वहाँ की जो दीवारें हैं वह धूल से सनी हुई थी। एक कोने में खाट पड़ी हुई थी। उन्होंने देखा कि एक कोने में उस वहाँ पे खाट पड़ी हुई है और जिस पर एक दढ़ियल बुढ़ा गंदे तकिए पर कोहनी टेके हुए गुड़गुड़ा पी रहा है। तो वहाँ पे उन्होंने देखा कि एक दढ़ियल बुढ़ा, दढ़ियल माने दाढ़ी वाला, दढ़ियल यानी कि दाढ़ी वाला, इसमें ईयल प्रत्यय लगा हुआ है, दाढ़ी में ईयल प्रत्यय लगा है और शब्द बना दढ़ियल। तो दढ़ियल बुढ़ा जो है कोहन एक गंदी सी तकिया में अपनी कोहनी कोहनी को टिकाए हुए, कोहनी हाथ के जो हाथ जहाँ से हम मोड़ते हैं उसको बोलते हैं कोहनी, तो उसको टिकाए हुए वह जो है गुड़गुड़ा पी रहा था। और गुड़गुड़ा गुड़गुड़े में वह खुद को ही नहीं पूरी दुनिया को भूले बैठा था, माने उसको बाहरी दुनिया से कोई मतलब नहीं रहा, ऐसा प्रतीत हो रहा था। भाईजान आप कहाँ के रहने वाले हैं? चपाती की अंगारों पर रख चपाती को अंगारों पर रखते हुए अधेड़ ने अधेड़ के उम्र के पठान ने उनसे पूछा, भाईजान आप कहाँ के रहने वाले हैं? लेखक से वह दुकान वाला पूछता है कि भाई आप कहाँ के रहने वाले हैं, भाईजान आप कहाँ के रहने वाले हैं। अधेड़ उम्र के जो पठान ने उनसे पूछा लेखक से कि रोटियां सेक रहा था और रोटियां सेकते हुए वो बात कर रहा था और उसके मन में एक कौतूहल जगा था कि ये व्यक्ति तो यहाँ का है नहीं, तो इसीलिए उसने पूछा कि भाईजान आप कहाँ के रहने वाले हैं। उन्होंने चपाती पर अंगारे चपाती को अंगारे पर रखते हुए अधेड़ उम्र के पठान ने पूछा। मालाबार के, मैंने जवाब दिया। उसने यह नाम नहीं सुना था। आटे को हाथ में लेकर गोलाकार बनाते हुए पूछा, यह हिंदुस्तान में है ही है ना? वे कहते हैं कि जैसे ही पठान ने उनसे पूछा कि वे का वह कहाँ के रहने वाले हैं, वो जवाब देते हैं कि मालाबार के। अब पठान जो है कभी इसके पहले मालाबार नाम की जगह का नाम, मालाबार का नाम ही उसने नहीं सुना था। तो वह जो है आटों की जो लोई होती है उसको आटों को गोलाकार बनाते हुए रोटी बेलने के पूर्व जो है हाथ में लेकर के उसे गोलाकार बनाया जाता है। तो गोलाकार बनाते हुए उसने पूछा कि ये स्थान क्या भारत में ही है, हिंदुस्तान में ही है? हाँ, भारत में, भारत के दक्षिणी छोर मद्रास के आगे। वे बताते हैं कि हाँ, ये स्थान जो है भारत के दक्षिणी छोर यानी कि मद्रास के आगे स्थित है। आ, क्या आप हिंदू हैं? हाँ, एक हिंदू घर में जन्म लिया है। फिर लेखक से वह दुकानदार फिर से पूछता है कि क्या आप हिंदू हैं? तो लेखक जवाब में कहते हैं कि हाँ, मैंने एक हिंदू घर में जन्म लिया है। अब यहाँ पे देखिए वो हिंदू हैं ऐसा वो नहीं कहते, वो कहते हैं जन्म लिया है, यानी जन्म से ही कोई हिंदू या मुसलमान नहीं होता है। इसमें जो है भेदभाव इंसान के मन में होता है और मन द्वारा लोग भेदभाव करते हैं। ऐसा नहीं, लेखक के मन में ये भावना नहीं थी भेदभाव की, इसीलिए उन्होंने कहा कि हाँ, हिंदू के घर में जन्म लिया है। अब वे वो फिर से पूछता है उनसे कि उसने एक फीकी मुस्कुराहट के साथ फिर पूछा, अब आप मुसलमानी होटल में खाना खाएंगे? जब उन्होंने कहा कि हाँ, हिंदू के घर में जन्म लिया है, ये सुनकर जो पठान है उसकी मुस्कुराहट जो है फीकी पड़ जाती है और वह पूछता है कि क्या आप हिंदू होकर मुसलमान की होटल में खाना खाएंगे? क्यों नहीं, हमारे यहाँ तो अगर बढ़िया चाय पीनी हो या बढ़िया पुलाव खाना हो तो लोग बेखटके मुसलमानी होटल में जाया करते हैं। अब उसके इस प्रश्न का जवाब देते हुए लेखक ने कहा कि क्यों नहीं, मैं मुसलमान होटल में क्यों नहीं खाऊंगा। हमारे यहाँ तो ऐसी परंपरा है कि हम लोगों को अगर बढ़िया चाय पीनी हो या कोई बढ़िया पुलाव खाना चाहता हो तो हमारे यहाँ लोग जो है मुसलमानी होटल में ही जाते हैं। हमारे यहाँ कोई मतलब लेखक कुल मिला के ये बताना चाहता है, ये कहना चाहता है कि हमारे यहाँ हिंदू और मुसलमान का कोई भेदभाव, हिंदू और मुसलमान में कोई भेदभाव नहीं किया जाता।
वह मेरी बात पर विश्वास नहीं कर पाया। मैंने उसे गर्व के साथ बताया, हमारे वहाँ, हमारे यहाँ हिंदू मुसलमान में कोई फ़र्क नहीं होता। लेखक उन्हें बताते हैं कि हमारे यहाँ हिंदू और मुसलमान में कोई फ़र्क नहीं किया जाता है। हम सब मिलजुल कर रहते हैं और हम लोग आपस में कोई भी भेदभाव नहीं रखते हैं। भारत में मुसलमानों ने भारत में मुसलमानों ने जिस पहली मस्जिद का निर्माण किया था, वह हमारे ही राज्य में एक स्थान है कोडुगुल्लूर, उसी वहीं पे किया था। तो हमारे यहाँ हिंदू मुसलमानों के बीच दंगे नहीं के बराबर होते हैं। यहाँ लेखक ये बता रहे हैं कि हमारे यहाँ जो है कोई ऐसा भेदभाव नहीं करता। हमारे यहाँ किसी के मतलब हिंदू और मुसलमान के बीच में कोई भेदभाव की भावना नहीं की जाती जाती है और हम लोग सब मिलजुल कर रहते हैं। भारत में जो मुसलमानों ने, भारत के में मुसलमानों ने जिस पहली मस्जिद का निर्माण किया था, वो मेरे ही घर, गाँव के, मेरे ही राज्य के आसपास है, जो जिसका नाम है कोडुगुल्लूर। और यहाँ पे हिंदू मुसलमान सभी मिलजुल कर रहते हैं। किसी प्रकार का दंगा या कोई दंगा फसाद ऐसा कुछ नहीं होता है, क्यों वहाँ का माहौल बहुत अच्छा है। इस प्रकार हमने देखा कि पाठ में जो लेखक हैं वो हिंदू मुसलमान की भावना दूर होकर और एक जो आपसी सौहार्द भाईचारा है, प्रेम की का भाव है, उस भावना से ओतप्रोत है। और जबकि जो दुकान वाला है अधेड़ पठान, वह जो उसके मन में हिंदू और मुसलमान के, के प्रति भेदभाव की भावना है। ये हम कहानी के आरंभ से ही देखते हैं और इस पाठ के माध्यम से लेखक यही दिखाना चाहता है और यही बताना चाहता है कि हम लोगों को आपस में प्रेम और सौहार्द का भाव रखना चाहिए। कोई जातिगत वैषम्य की भावना, विषमता की भावना आपस में नहीं रखनी चाहिए, क्योंकि जाति भेद जो है वो हमारा अपना बनाया हुआ है और इससे जो है मानव, इसमें से मानवीयता का हनन होता है। हमें मानवीयता के गुणों से युक्त होकर के सभी के साथ प्रेम और भाईचारे का संबंध बनाकर रखना चाहिए। धन्यवाद। फिर शेष अगला अंश जो है फिर अगली कक्षा में पढ़ेंगे।